हे हेलो दोस्तों, तो आज अपन फिर आ गए अपने Free Fastrack Batch के चैप्टर नंबर 13 पे। सो सर पहले ही बता दूं, अपना मेन फोकस वापस किस पे रहेगा, हर बार बताता हूं उसे फिर भी बताऊंगा मैं वापस। अपना मेन फोकस रहेगा रटने पे। देखो समझने वाला काम तो मैं कराऊंगा ही और तुम समझ इजीली जाओगे भी, कोई इशू समझने में आएगा नहीं। पर जो मेन चीज जिससे बच्चे मार्क्स खो जाते हैं, जिससे बच्चों को मार्क्स नहीं मिलते ऑडिट में, that is Rattafication. तो रटाने की जिम्मेदारी मेरी होगी, इसी वीडियो के अंदर आप आगे लगे रहिए मेरे साथ। और सर ये उसी बुक से होगा जो कुछ दिनों पहले मैंने लॉन्च करी थी, Free Fastrack Batch पूरा उसी से चल रहा है पूरा। बाकी के रिमेनिंग चैप्टर आपको नीचे लिंक दिया हुआ है, उसके अंदर मिल जाएंगे। पूरा Free Fastrack Batch है उसी बुक से जो मैंने अभी कुछ दिनों पहले लॉन्च करी थी, fully in tabular chart format, only 500 pages के अंदर concept as well as questions दोनों कवर है। कॉन्सेप्ट भी हो गया ये और यहाँ पे क्वेश्चंस भी हो गया, सारे के सारे इसी के अंदर कवर है। ओके, तो चलो शुरू करते हैं। Sir chapter number 13, audit of PSU. Audit of PSU, sir PSU मतलब क्या होता है मुझे समझाने की जरूरत मुझे नहीं लगती क्या होता है। Public sector undertaking fundamentally owned and controlled by government, या तो ऑन करती है गवर्नमेंट उसको या फिर कंट्रोल करती है, या तो ऑन या फिर कंट्रोल, वो पीएसयू कहलाएगा। और गवर्नमेंट ऑडिट क्या होती है सर? फिर गवर्नमेंट और सॉरी गवर्नमेंट एंटिटी होगा यहाँ पे, ये वाला वर्ड इसको सही कर लेना, गवर्नमेंट एंटिटी, ठीक है। सर गवर्नमेंट एंटिटी क्या होती है? अरे भाई मैं क्या समझाऊं, तुम इंटर से पढ़ते हुए आ रहे हो। गवर्नमेंट कंपनी क्या होती है? जिसके 51% या 51% से ज्यादा शेयर्स किसने हेल्ड कर रखे हो, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने या स्टेट गवर्नमेंट ने या फिर दोनों ने jointly, central government state government या दोनों जॉइंटली 51% या 51% से अबव अगर होल्ड कर रखे हैं तो गवर्नमेंट ऑफ कंपनी कहलाएगी वो। या फिर subsidiary of government company, subsidiary of government company भी गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी, ठीक है। हर केस के अंदर चाहे वो प्राइवेट कंपनी भी क्यों नहीं हो, पर अगर वो सब्सिडरी है गवर्नमेंट कंपनी की तो गवर्नमेंट कंपनी ही कहलाएगी, ठीक है। ये बोल रहे हैं महाशय कि होली ओन्ड सेंट्रल गवर्नमेंट का था, होली ओन्ड सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब पहले 100% थी सीजी कंपनी, उन्होंने डिसइन्वेस्ट कर दिया 40% शेयर, 40% अब कितना बच गया गवर्नमेंट के पास 60%, और बीएसई पे भी लिस्टिंग कर दी। तो वो बोल रहे सी एंड एजी के पास कोई भी रोल नहीं होगा अब इस कंपनी में। भाई मैं बचपन से पढ़ता आया हूं, तुम भी पढ़ते आए हो, अगर गवर्नमेंट कंपनी है तो हमेशा सी एंड एजी का ही उसके ऊपर अधिकार रहेगा। मैंने तुमको कंपनी ऑडिट के चैप्टर में भी पढ़ाया था, अगर वो गवर्नमेंट कंपनी है तो पूरा हक और अधिकार ऑडिटर अपॉइंट करने का, उसकी रिपोर्ट्स इवेल्युएट करने का, सब कुछ करने का अधिकार किसको था? सी एंड एजी को ही था। तो 40% डिसइन्वेस्ट करने के बाद 60% बचा, ये अभी भी ग्रेटर देन इक्वल टू 51% है। चाहे बीएसई पे लिस्ट कर दो या कहीं पे भी लिस्ट कर दो, चाहे लंदन स्टॉक मेटल एक्सचेंज पे भी लिस्ट कर दो तुम लोग, तो भी वो सी एंड एजी पे आई, उस पर हक रहेगा, सी एंड एजी का अधिकार उससे नहीं जाने वाला। Listing of stock exchange is irrelevant, ठीक है। तो सी एंड एजी ही उसका ऑडिट वगैरह अपॉइंट करेगी और सी एंड एजी के नीचे आएंगे रोल्स गवर्नमेंट कंपनी के, वो सब उसके ऊपर लगेंगे। और सर बताओ कि रोल क्या होता है सी एंड एजी का। अब सी एंड एजी का रोल, अब यहाँ पे ये सी एंड एजी के बारे में दे रखा है इसके अंदर बारे में बस कुछ नहीं देखा, अगर रोल ऑफ C&AG पूछे वो गवर्नमेंट कंपनी में तो उसको अपॉइंट करना, या C&AG का रोल नहीं देगा, रोल वैसे यहाँ पे आईसीआई ने हेडिंग दे रखी है रोल ऑफ C&AG, पर सही में तो रोल ऑफ C&AG heading इसकी होनी नहीं चाहिए। ये होना चाहिए कि C&AG के कंपोजिशन और उसके बारे में बताओ, C&AG का कंपोजिशन एंड ऑल, ये इसके बारे में। पर आईसीआई ने जो हेडिंग दी मैंने तो वही रखी है भाई, मैं आईसीआई से छेड़खानी नहीं करूंगा। तो C&AG के बारे में बताओ, C&AG के बारे में बस तुमको क्या बताना है, अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा और काम क्या होता है। क्या मैं क्या बताना है, अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा और काम क्या होता है। अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा और काम क्या होता है। अपॉइंट करेगा उसको प्रेसिडेंट, कौन अपॉइंट करेगा, C&AG को, कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया को। कौन अपॉइंट करेगा, उसको अपॉइंट करेगा प्रेसिडेंट। अब मैं तुमको C&AG के बारे में ज्यादा बता नहीं रहा हूं, रीजन बीइंग ये मैं कंपनी ऑडिट चैप्टर में ऑलरेडी कवर कर चुका हूं, ठीक है ना। तो अपॉइंटमेंट कौन करेगा, प्रेसिडेंट करेगा। और रिमूव कब होगा, रिमूव करेगा अगर वो प्रूवन मिसबिहेवियर, अगर उसका कोई मिसबिहेवियर प्रूव हो गया या फिर वो इनकेपेबल हो गया, तो प्रूवन मिसबिहेवियर हो गया या इनकेपेबल हो गया, तो अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा, अपॉइंट कौन करेगा, प्रेसिडेंट, रिमूव ये करेगा। और रिमूव के अंदर एक और चीज भी तो आती है इनकेपेबल के अंदर कि भाई अब उसका कोई टर्म भी फिक्स होगा, मतलब उसको वो छोड़ के जाना पड़ेगा, तो मैक्सिमम वो छह साल तक क्या तो अपॉइंट रहेगा, एक C&AG मैक्सिमम छह साल तक या फिर 65 की एज तक, या फिर 65 तक की एज तक, विच एवर इज अर्लियर। तो अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा। रिमूव के अंदर ये एक पॉइंट, ये दो पॉइंट और आएंगे। रिमूव के अंदर दो पॉइंट क्या आ गए, ये एक तो ये आ गया कि छह साल तक रहेगा C&AG या फिर up to age of 65 year रहेगा, विच एवर इज अर्लियर। और कभी भी रिजाइन कर सकता है प्रेसिडेंट को, क्योंकि अपॉइंट कौन कर रहा है उसको, प्रेसिडेंट कर रहा है, तो रिजाइन किसको देगा, प्रेसिडेंट को करेगा। अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा, उसका काम क्या होता है, काम क्या होता है, उसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स रिलेटेड काम होता है कि स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट, यूनियन टेरिटरी, इनको कौन कौन से अकाउंट्स मेंटेन करने हैं उसके बारे में कौन प्रिस्क्राइब एडवाइस करेगा, C&AG एडवाइस करेगा। और वो किस फॉर्मेट में मेंटेन करने हैं उसके बारे में भी कौन बताएगा, उसके बारे में भी C&AG बताएगा। तो C&AG का काम क्या होता है, अपॉइंट कौन करेगा, रिमूव कौन करेगा, काम क्या होता है, ये तो अपॉइंट हो गया, रिमूव हो गया, अब काम क्या होता है, ये काम होता है भाई, उसका पावर है सारी in relation to accounts of union and state government, और वो एडवाइस करेगा कि किस फॉर्मेट के अंदर अकाउंट्स मेंटेन करने हैं। और ऑडिट रिपोर्ट किसको सबमिट करेगा, C&AG। गवर्नमेंट ऑडिट कौन करता है, गवर्नमेंट कंपनी की ऑडिट C&AG करता है ना, C&AG मतलब अपॉइंट करता है ना ऑडिटर वगैरह, तो फिर उसकी ऑडिट वो जो C&AG के पास रिपोर्ट जाएगी वो किसको सबमिट करेगा, वो सबमिट करेगा प्रेसिडेंट और गवर्नर को, ठीक है, प्रेसिडेंट और गवर्नमेंट को वो सबमिट करेगा, ठीक है। ये ठीक ठाक है, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, चलो आगे चलो। अब C&AG इंक्लूड्स, मतलब ऑर्गेनाइजेशन किस किस की ऑडिट C&AG के हाथ में होगी, टाइप ऑफ पीएसयू, इसको एक तरह से बोल सकते हो कि C&AG का हक किस किस की ऑडिट पे होगा गवर्नमेंट में, तो उसका हक होगा भाई एक तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, एक तो रेलवे डब्बा होता है ना अपना चुक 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 वाला, वो रेलवे डिपार्टमेंट, एक तो हो गया गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट, एक हो गया गवर्नमेंट की कंपनी, एक हो गया गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट, एक हो गया गवर्नमेंट की कंपनी। ये तो क्या हो गए, ये तो हो गए पैसे खाने वाले भूखे, मतलब इनका मोटिव क्या है, ये तो पैसों की वजह से चल रहा है, उनका फाइनेंशियल मोटिव है दोनों, एक तो government department as well as government company, एक non commercial autonomous department, non commercial, वो कॉमर्शियल नहीं हो, अगर ऐसा कोई गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट जो नॉन कॉमर्शियल ऑटोनोमस बॉडी हो, वो भी। और कोई ऐसा डिपार्टमेंट जो सब्सटेंशियली फाइनेंस कर रहा है, गवर्नमेंट ने जिसको सब्सटेंशियली फाइनेंस कर रखा है, मतलब गवर्नमेंट ने किसको सब्सटेंशियली फाइनेंस कर रखा है, वो मानो ना मानो हुआ तो गवर्नमेंट का ही ना, तो उस पर भी सीएनडीजी का अधिकार होगा, उसकी ऑडिट और उसके जितने भी अकाउंट्स वगैरह सबका हक सीएनडीजी को ही होगा। तो ये टाइप ऑफ पीएसयू भी बोल सकते हो तुम इनको। एक तो गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट, रेलवे हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट की कंपनी, ये तो हो गए दोनों पैसे खाने वाले, पैसे के मोटिव से चल रहे हैं। एक तो non commercial autonomous body, non commercial autonomous body, और एक जिसका हक, जिसको सब्सटेंशियली फाइनेंस कर रखा है गवर्नमेंट ने, तो वो भी गवर्नमेंट ही कहलाएगी एक तरह से, सब्सटेंशियली फाइनेंस फ्रॉम स्टेट और यूनियन रेवेन्यू। ठीक है, अब ये भी हटाओ। अब SP special committee, special committee क्या होती है? स्पेशल कमेटी में पहले देखो तीन तरह की कमेटी होती है, ये मैंने लगाया ना स्पेशल, स्पेशल से पीईसी अलग कर लो इसका, पीईसी स्पेशल में क्या पीईसी अलग करना है, ये ट्रिक है अपनी तीन कमेटी याद करने की। पीईसी, पी से पब्लिक अकाउंट कमेटी, ई से एस्टिमेट कमेटी, सी से committee on public undertaking. Trick देखिए छोटे से वर्ड के अंदर से घुमा के लाया जो, ठीक है। तो पी से पब्लिक अकाउंट कमेटी, ई से एस्टिमेट कमेटी, सी से पब्लिक अंडरटेकिंग, सी से कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग, ठीक है। सो सर ये कमिटीज होती क्या है, ये तीन कमेटी क्या चीज है? तो भाई देखो, जो भी वो रिपोर्ट होती है, वो रिपोर्ट जो अपन ने ऑडिटर ने सीएनडीजी को सबमिट करी, तो सीएनडीजी के पास जो फाइनल रिपोर्ट हो गई, फाइनल रिपोर्ट पहले ऑडिटर था, ऑडिटर किसने अपॉइंट करा था, सीएनडीजी ने, तो ऑडिटर ने सीएनडीजी को रिपोर्ट सबमिट करी उनकी गवर्नमेंट एंटिटी की। अब सीएनडीजी फाइनलाइज करके रिपोर्ट इन तीनों एंटिटी को दे देगा, वो इन तीनों एंटिटी को दे देगा। ये तीनों एंटिटी उनकी रिपोर्ट जो सीएनडीजी ने रिपोर्ट दी है उसको स्क्रूटनाइज करेगी, उसको स्क्रूटनाइज करेगी क्या कमी है क्या सब कुछ है, वो स्क्रूटनाइज करेगी। फिर उसके बाद जो रिलेवेंट अथॉरिटी, रिलेवेंट मिनिस्ट्री होगी उसको भेजेगी, उसको भेजेगी रिलेवेंट मिनिस्ट्री को कि भाई ये ये गलतियां निकली है, ये ये चीजें निकली है, मिनिस्ट्री तू बता क्या इसके अंदर किस सही मतलब क्या दिक्कत है। तो फिर मिनिस्ट्री रिप्लाई देगा, तो ये कमेटी वापस इवेल्युएट करेगी उस रिप्लाई को। देखो ये चेन वैसे तुमको समझ में आ गई होगी, अगर नहीं आई तो मैं बताता हूँ। जो सीएनडीजी है, सीएनडीजी को रिपोर्ट कौन देता है? एंड गवर्नमेंट और कंपनी ऑडिटर, वो ऑडिटर देता है, ऑडिटर देगा सीएनडीजी को रिपोर्ट। सीएनडीजी किसको देगा? सीएनडीजी देगा इन तीन कमेटी को रिपोर्ट, इन तीन कमेटी को रिपोर्ट देगा। फिर ये जो कमेटी होगी उस रिपोर्ट को एनालाइज करके मिनिस्ट्री से रिप्लाई मांगेगी, जो भी मिनिस्ट्री है, हो सकता है वो रेलवे मिनिस्ट्री है, ये रेलवे की ऑडिट कर रहा हो, रेलवे डिपार्टमेंट की ऑडिट कर रहा था ये, और रेलवे मिनिस्ट्री, अब रेलवे मिनिस्ट्री रिस्पॉन्सिबल होगी। अब वो रेलवे मिनिस्ट्री से पूछेगी तीन कमेटी के भाई ये ये गलतियां कैसे निकली, इसके लिए तू रिस्पॉन्सिबल है, तो मिनिस्ट्री वापस रिप्लाई देगी इस कमेटी को, ये इसके रिप्लाई को इवेल्युएट करेगी, ठीक है। तो मिनिस्ट्री का ये काम हुआ। तब तीन तरह की कमेटी, तीनों क्या क्या चेक करती है। एक तो है पब्लिक अकाउंट कमेटी। तो क्या पब्लिक अकाउंट कमेटी ये पैसों के रिलेटेड डील करती है। कौन से पैसों के रिलेटेड? कि जो मनी हमने डिसबर्स करी, ध्यान से देखना, जो मनी हमने डिसबर्स करी, डिसबर्स, उसका एक्सपेंडिचर भी सही हुआ। जो देखो ध्यान से देखो, मनी क्या हुई, डिसबर्स हुई, मनी डिसबर्स हुई, उसका एक्सपेंडिचर भी सही हुआ, उसका अप्रोप्रिएशन भी सही हुआ। मनी डिसबर्स हुई, उसका एक्सपेंडिचर भी सही हुआ, उसका अप्रोप्रिएशन भी सही हुआ। मनी हमने किसी काम के लिए उसको डिसबर्स करी तो उसको क्या करेंगे, मनी आ गई, पैसा आ गया, तो मनी का क्या करेंगे, या तो एक्सपेंडिचर करेंगे या उसको रीअप्रोप्रिएट करेंगे, मतलब लोगों में बांटेंगे, अप्रोप्रिएशन जो होता है। अब देखो जो मनी हमने डिसबर्स करी वो लीगल थी और वो जिस पर्पस के लिए डिसबर्स करी थी उसी के लिए अप्लाई हुई। जो मनी डिसबर्स करी उसका एक्सपेंडिचर, उसका रीअप्रोप्रिएशन, उसका अब एक्सपेंडिचर उसका रीअप्रोप्रिएशन, जो मैंने डिसबर्स करी उसका एक तो एक्सपेंडिचर हो गया और एक रीअप्रोप्रिएशन हो गया। जो डिसबर्स करी वो लीगली थी और जिस पर्पस के लिए डिसबर्स करा था वो पर्पस के लिए ही मनी यूज में आई। उसका जो एक्सपेंडिचर था, मनी जो अपन ने पैसा एक्सपेंडिचर करा वो चेक करेगी पब्लिक कमेटी की, जो एक्सपेंडिचर करा उन कंपनी वगैरह ने, पीएसयू ने, वो ऑथोराइज था। और जो रीअप्रोप्रिएशन करना था, किन्हीं में भी पैसा वगैरह बांटना था, रीअप्रोप्रिएशन करना था, वो वो एज पर प्रोविजन ही करा, जो अकॉर्डिंग प्रोविजन अपन ने बनाया था इन अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स, उसी के अकॉर्डिंग अपन ने उसका रीअप्रोप्रिएशन करा। तो इसको कैसे याद करोगे? बिल्कुल लाइन, बिल्कुल नॉर्मल। पहले पैसा आया, मनी आई, मनी डिसबर्स हुआ, तो ये पैसा आ गया ना, ये पैसा आ गया। अब इस पैसे का क्या करेंगे? या तो पैसे का एक्सपेंडिचर करेंगे, डिसबर्स होगा तो एक्सपेंडिचर करेंगे, या उसको बांटेंगे। बांटना मतलब क्या हो गया? डिसबर्समेंट आ गया, पैसा डिसबर्स हुआ, सॉरी पैसा डिसबर्स हुआ, उसका या तो एक्सपेंडिचर करेंगे या फिर अप्रोप्रिएट करेंगे। बांटना मतलब रीअप्रोप्रिएशन, ठीक है। अब ये सर एस्टिमेट कमेटी का क्या काम होता है? फर्स्ट पब्लिक अकाउंट कमेटी होगी, पब्लिक अकाउंट कमेटी का पैसों के रिलेटेड हो गया। एस्टिमेट कमेटी का काम होता है कि जो अपन ने एज एन गवर्नमेंट कुछ पॉलिसीज बनाई होगी, ऐसे गवर्नमेंट कुछ पॉलिसीज बनाई होगी तो अपन ने कुछ एस्टिमेट करा होगा पॉलिसी बनाने के लिए। पॉलिसी बनाई कोई भी अपन बनाते हैं, मिनिमम वेजेस एक्ट नाम की एक पॉलिसी बनाई कि मिनिमम वेजेस इतनी फिक्स करनी है, तो अपन उसकी पॉलिसी बनाती कि हर कंपनी को इतना मिनिमम वेजेस तो हर लेबर को देना ही पड़ेगा। तो अपन एक पॉलिसी बनाई, कुछ एस्टिमेट करके बनाया होगा, अपन ने एस्टिमेट करके बनाया होगा कि अगर ये कमेटी, अगर ये वाला एक्ट लागू हो गया, ये वाली पॉलिसी लागू हो गई तो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ जाएगा, वो हो जाएगा, सब जगह अमीरी अमीरी हो जाएगी, गरीबी हट जाएगी, फलाना डीगरा। अपन ने कुछ एस्टिमेट करा था पॉलिसी बनाने के लिए, ठीक है। पॉलिसी बनाते वक्त अपन ने कुछ एस्टिमेट करा था, तो अब अपन देखेंगे कि पॉलिसी इंप्लीमेंट हो गई तो जो एस्टिमेट अपन करा था, जो एस्टिमेट अपन ने पहले करा था पॉलिसी बनाते वक्त, वो एस्टिमेट सही है या नहीं है, या फिर उस एस्टिमेट को रिवाइज करने की जरूरत है, मतलब कोई नई पॉलिसी को अल्टरनेटिव कोई पॉलिसी इंप्लीमेंट करने की जरूरत है, वो पॉलिसी काम नहीं है तो अल्टरनेटिव पॉलिसी लाने की जरूरत है। तो अपन ने क्या करा था, कुछ पॉलिसी बनाई थी, तो वो देखेंगे वो पॉलिसी से जो अपन इकोनॉमी सोच रहे थे कि इकोनॉमी ऑफ स्केल, इकोनॉमी सोच रहे थे, जो इंप्रूवमेंट सोच रहे थे, जो इफिशियंसी सोच रहे थे, वो आई नहीं आई। वो जो एस्टिमेट अपन ने करा था उस पॉलिसी से वो आया नहीं आया, इकोनॉमीज और इंप्रूवमेंट इफिशियंसी आई नहीं आई। वो जो पॉलिसीज का अपन ने सोचा था कि पॉलिसी इफेक्टिव होने के बाद ये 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 इंप्रूवमेंट वगैरह आ जाएंगे, वो आए नहीं आए, या फिर कोई अल्टरनेट पॉलिसी की जरूरत है, या फिर कोई अल्टरनेट पॉलिसी की जरूरत है। और जो पैसा पॉलिसी के लिए लगाया था, जो पॉलिसी लाने के लिए जो पैसा डालना पड़ेगा ना, पॉलिसी ऐसी तो नहीं इंप्लीमेंट हो जाएगी, तो वो सब लिमिट के अंदर ही है ना, लिमिट के अंदर ही है ना। और जो एस्टिमेट प्रेजेंट करने हैं उनको पार्लियामेंट को, वो किस फॉर्म के अंदर प्रेजेंट करने हैं, ठीक है। अब कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग क्या देखेंगे? कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग देखेंगी बुक्स ऑफ अकाउंट्स और बुक्स ऑफ अकाउंट्स की रिपोर्ट, बुक्स ऑफ अकाउंट्स और अकाउंट्स पे जो रिपोर्ट हुई, ऑडिट रिपोर्ट, वो देखेगी, बस काम खत्म। रिपोर्ट्स किस पे, एक तो अकाउंट्स और एक रिपोर्ट्स ऑफ सी एंड एजी, बाकी सब ठीक है। चलो ये तीन हो गई, पीसी से याद हो जाएगा। अब ये देखो, ये जो क्वेश्चन मैंने तुमको ऊपर अभी बताया उसी से मैच हो जाएगा कि सी एंड एजी है, सी एंड एजी, जो सी एंड एजी है वो इन कमेटी की, ये फंक्शनिंग ऑफ फाइनेंशियल कमेटी, जो फाइनेंशियल कमेटी तीनों ये कमेटीज है ना, ये फाइनेंशियल कमेटीज होती है, उन कमेटीज की मदद करता है सी एंड एजी। कैसे?
सी एंड एजी कैसे मदद करता है उनकी कमिटीज की? तो ये जो होता है ना, his report will form a basis of committee working. जो उसका रिपोर्ट है, सी एंड एजी की रिपोर्ट थी, वही तो उस कमेटी को आगे फॉरवर्ड करी, मैंने यही तो बोला था। यहाँ पे एक चीज मैंने तुमको समझाई थी, ये जो मिनिस्ट्री का रिप्लाई होता है ना, ये मिनिस्ट्री का रिप्लाई कमेटी इवेल्युएट नहीं करती, सॉरी, ये मिनिस्ट्री का रिप्लाई सी एंड एजी इवेल्युएट करता है। ये मिनिस्ट्री का रिप्लाई कौन इवेल्युएट करेगा? मिनिस्ट्री ने को रिप्लाई दिया तो वो सी एंड एजी रिप्लाई इवेल्युएट करेगा, फिर सी एंड एजी वापस इन कमेटी को बताएगा। ये मिनिस्ट्री इसका रिप्लाई सी एंड एजी इवेल्युएट करेगा, फिर कमेटी को बताएगा। ये चेन थी, ठीक है। तो ये मैंने तुमको ऊपर जो समझाया ना, ये वही लिंकेज है कि जो रिपोर्ट सी एंड एजी ने बनाई, सी एंड एजी ने जो रिपोर्ट दी वो कमेटी को काम आई, वही तो कमेटी के काम आई। अगर वो रिपोर्ट कमेटी को देता ही नहीं तो कमेटी का काम ही क्या होता। तो उसकी जो सी एंड एजी की रिपोर्ट होती है वही उस कमेटी के काम आती है। और जो भी रिप्लाई, जो भी आता है, नोट्स वगैरह आते हैं कमेटी को अपन जो सबमिट करते हैं, वो, वो जो रिप्लाई वगैरह आते हैं वो भी उसी से काम आता है। And present their report to parliament, state government, ministry department, inform the committee action taken by them. जो भी एक्शन कमेटी ने उसके ऊपर लिया वो सी एंड एजी को बताएगा। और ये सब वही बातें जो मैंने तुमको ऊपर बताया था, तो ये क्वेश्चन उसी से सॉल्व हो जाएगा। Objective and scope of public enterprise audit, objective and scope of public enterprise audit. Public के एंटरप्राइज, पब्लिक एंटरप्राइज की अपन ऑडिट करा रहे तो उसका ऑब्जेक्टिव और स्कोप क्या होगा। सी, मैं किसी चीज की ऑडिट करा रहा हूं तो मेरा स्कोप, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है उसकी ऑडिट कराने का। अगर मैं गवर्नमेंट एंटिटी की ऑडिट करा रहा हूं तो मेरा ऑब्जेक्टिव है कि चाहे एफएम का बंदा हो, एक तो एफएम का बंदा नहीं होता जो अपना एफएम वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला, चाहे एफएम का बंदा हो या पीसीएम का बंदा हो, पीसीएम के साइंस वाले बंदे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स वाले, चाहे एफएम का बंदा हो या पीसीएम का बंदा हो, पर गवर्नमेंट की हेल्प करो। चाहे एफएम का बंदा हो या पीसीएम का बंदा हो, भाई तुम्हारे माई बाप तो गवर्नमेंट ही हो रहे ना, चाहे एफएम का बंदा हो या पीसीएम का, मतलब साइंस या कॉमर्स किसी का भी बंदा हो, भाई गवर्नमेंट की मदद करो डिसीजन लेने में और इश्यूज हाईलाइट करने में। गवर्नमेंट की मदद करो डिसीजन लेने में और इश्यूज हाईलाइट करने में। गवर्नमेंट की मदद करनी है अपन को, गवर्नमेंट की हेल्प करनी है। एक तो क्या इशू हाईलाइट करने में और डिसीजन लेने में, डिसीजन लेने में और इशू हाईलाइट करने में, ताकि इफिशियंसी बढ़े, इफिशियंसी इकोनॉमी बढ़े और इफेक्टिवनेस, मतलब ई बढ़े, इफिशियंसी इफेक्टिवनेस और इकोनॉमी। चाहे पीसीएम का कॉमर्स का बंदा हो या फिर साइंस का बंदा हो, एफएम का बंदा हो या पीसीएम का बंदा हो, गवर्नमेंट की हेल्प करो डिसीजन लेने में और इशू हाईलाइट करने में, ताकि इफिशियंसी इफेक्टिवनेस और इकोनॉमी बढ़े। एफएम का बंदा हो या पीसीएम का बंदा हो, गवर्नमेंट की हेल्प करो डिसीजन लेने में, ताकि डिसीजन लेने में और इशू हाईलाइट करने में। गवर्नमेंट की हेल्प करो डिसीजन लेने में और इशू हाईलाइट करने में, ताकि ई अचीव हो जाए, ई अचीव हो जाए। तो एफएम का मतलब क्या है यहाँ पे? एफएम का मतलब है fiscal management accountability, fiscal and managerial accountability. Fiscal मतलब जानते हो सारी पैसे की रिलेटेड चीजें। अगर अपन ऑडिट करा रहे तो ऑडिट का क्या एक मोटिव होता है, फिस्कल अकाउंटेबिलिटी की, जितना भी पैसा है सही जगह यूज आया, सही तरह से यूज आया, फलाना डिग्री, मतलब फिस्कल मतलब सब कुछ पैसों की अकाउंटिंग। ऑडिट करने से ऑडिट पैसों की ऑडिट भी तो होगी कि गवर्नमेंट ने पैसा सही यूज लिया नहीं लिया, जेब में तो घुसा के नहीं ले गई वो गवर्नमेंट, वो पैसा पब्लिक का पैसा, वो सब चीजें।
Include audit of provision, sanction, compliance, propriety, fiscal मतलब पैसों के रिलेटेड ऑडिट। मैनेजरियल ऑडिट कि जो मैनेजमेंट है कंपनी का, वो मैनेजमेंट सही है ना, ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाएंगे ना सारे के सारे। मैंने मैनेजमेंट का ऑडिट भी तो होता है, मैनेजमेंट ऑडिट अपन ने पहले पढ़ा हुआ है चैप्टर में एक, वही वाला मैनेजमेंट ऑडिट। तो मैनेजरियल की accountability, efficiency, effectiveness, economy, objective achieve हो जाएगा ना। वो एक तो क्या पैसों की अकाउंटिंग हो गया, अपना ऑब्जेक्टिव अचीव होने की एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस और economy. Proprietary audit, proprietary audit तुम जानते हो related to decision of organisation, जो भी डिसीजन लेंगे उसकी ऑडिट करना, चाहे वो सेल के रिलेटेड हो, परचेज के रिलेटेड हो या किसी के भी रिलेटेड हो। प्रोप्राइटरी ऑडिट के मतलब कोई भी डिसीजन लिए है अगर किसी मैनेजमेंट ने, गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने कोई डिसीजन लिए तो अपन उसको इवेल्युएट करेंगे कि वो डिसीजन इसके हित में, पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर है वो decision. Management decision are to the best interest of undertaking, ठीक है। कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट, जो भी ऊपर किसी भी ऑडिट में कवर नहीं होगा वो इस ऑडिट में कवर होगा। कॉम्प्रिहेंसिव मतलब सब कुछ, सब कुछ जो भी ऊपर किसी भी ऑडिट में कवर नहीं हुआ वो सब कुछ इधर आ जाएगा, सब कुछ। चाहे वो परफॉर्मेंस इवेल्युएट करनी है अपन को, अप्रेजल करना है, मतलब पहले के वेरिएंस चेक करेंगे, पिछली बार सेल्स एंटिटी की इतनी थी, इस बार एंटिटी की सेल्स इतनी है, तो जितने भी तरह की अप्रेजल है, परफॉर्मेंस ऑडिट, सब कुछ इधर चेक करेंगे। कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट के अंदर अप्रेजल चेक कर लेंगे, ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ नहीं हुआ, वैल्यू फॉर मनी स्पेंड कराना, पाँच सौ रुपये दिए तो पाँच सौ रुपये का वर्थ तीनों उस आइटम खरीदा अपन ने, तो कौन कौन से एरिया वीकनेस के उनको इंप्रूव करना, कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट सब कुछ। तो चाहे पीसीएम का बंदा हो, एफएम का बंदा हो, या एफएम हो गया, या फिर PCM proprietary audit, comprehensive audit, और ये ऊपर एक ये पहले निकल गया था एम से मैनेजर, पी एम से कुछ ही नहीं है, बस एक मैनेजर ऑडिट के दो ही एम आएंगे, ठीक है। तो चाहे एफएम का बंदा हो या पीसीएम का, पीसीएम का बंदा हो, गवर्नमेंट को हेल्प करो डिसीजन लेने में और इशू हाईलाइट करने में। गवर्नमेंट को हेल्प करो, ऑडिट करते हैं तो ऑडिट से गवर्नमेंट को हेल्प मिलती है ना, क्योंकि अपन एरिया ऑफ वीकनेस बताएंगे तो गवर्नमेंट उसको इंप्रूव कर पाएगी, तो परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी। ऑडिट करेंगे तो ऑडिट से डिसीजन पता ले पाएगी गवर्नमेंट इजीली, सारी की सारी चीजें ऑडिट से पता पड़ गई एक बार में, तो सबसे डिसीजन अच्छे से ले पाएगी, ठीक है। चाहे एफएम का बंदा हो या पीसीएम का बंदा हो, गवर्नमेंट की हेल्प करो इशू हाईलाइट करने में, डिसीजन लेने में, इशू हाईलाइट करने में। इशू हाईलाइट करो मतलब वही कोई भी इफिशियंसी इफेक्टिवनेस रिलेटेड कोई भी इशू होगा तो वो ऑडिट से पता पड़ जाएगा। और इशू हाईलाइट करो, ई अचीव हो जाए, मतलब इफिशियंसी, इफेक्टिवनेस और इकोनॉमी अचीव हुआ नहीं हुआ, ऑब्जेक्टिव अचीव हुए नहीं हुए, ये चीजें भी ऑडिट से पता पड़ जाएगी। Element of PSU audit, PSU audit के क्या एलिमेंट होते हैं? PSU audit के एलिमेंट होते हैं तो तीन पार्टी होती है। तीन पार्टी मतलब ऑडिट करने वाला, ऑडिट जिसकी हो रही है और ऑडिट की रिपोर्ट किसको जाएगी। ऑडिट करने वाला, ऑडिट किसकी हो रही है और एक ऑडिट की रिपोर्ट जिसको जाएगी। तो ऑडिट करने वाला कौन होता है? एज एन ऑडिटर। मैं ऑडिटर कौन हूँ यहाँ पे? गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर कौन होता है? मतलब पीएसयू के ये होते हैं सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशंस होती है, सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशंस होती है गवर्नमेंट की, वो होते हैं। और एक रिस्पॉन्सिबल पार्टी जिसकी ऑडिट हो रही है, ऑडिटेबल एंटिटी, रिस्पॉन्सिबल पार्टी थी, और एक जिसको रिपोर्ट सबमिट होगी, इंटेंडेड यूजर, ठीक है। अब वेरिएंस निकालना, तीन ये हो गए, उसके बाद वेरिएंस निकालना। सब्जेक्ट मैटर, किस चीज की मैं ऑडिट कर रहा हूँ, सब वेरिएंस कैसे निकालते हैं, किस चीज का निकालना है, उसके बाद साथ कोई बेंचमार्क होगा, कोई क्राइटेरिया होगा वेरिएंस निकालने का, क्या चीज है, क्या सब्जेक्ट मैटर है, उसके बाद साथ मेरा क्राइटेरिया क्या है। तो मैं उन दोनों को मिक्स करके, मतलब उन दोनों को कंपेयर करके कि पांच सौ रुपए का था, पांच सौ रुपए का लॉस हुआ है यहाँ पे, नॉर्मल लॉस पाँच सौ रुपए का हुआ है, पर असली में सॉरी अब नॉर्मल लॉस हुआ है टोटल हजार रुपए का, और पर नॉर्मल लॉस होना चाहिए था आठ सौ रुपए का, तो दो सौ रुपए का वेरिएंस आ गया, है ना। तो वो जो हो गया, ये जो फाइनल आया क्राइटेरिया लगा के, वो क्या है, जो फाइनल दो सौ रुपए मैंने आंसर निकाला, फाइनल कंक्लूजन निकाला, वो होता है subject matter information. Subject matter वो जो आठ सौ रुपए के लॉस था, ये इंफॉर्मेशन जिसकी अपन ऑडिट करने वाले हैं, जिसको अपन क्राइटेरिया के अगेंस्ट इवेल्युएट करने वाले हैं, और वो क्राइटेरिया कोई बेंचमार्क, फिर जो फाइनल उन दोनों का इवेल्युएट करा, कंपेयर करने के बाद जो आउटकम निकला वो हो गया सब्जेक्ट मैटर इंफॉर्मेशन, वेरिएंस निकला। तो तीन पार्टी होती है, सब्जेक्ट मैटर क्राइटेरिया और ये सब्जेक्ट मैटर इंफॉर्मेशन, ये वेरिएंस हो गया। उसके बाद टाइप्स ऑफ एंगेजमेंट, ये एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट लगता है मुझको। ये क्या इंपॉर्टेंट लगता है, दो तरह की एंगेजमेंट हो सकती है साइन करना। एज एन ऑडिटर मैं दो तरह की एंगेजमेंट साइन कर सकता हूँ। मतलब एक होता है सबसे पहले अटेस्टेशन एंगेजमेंट, एक होता है direct reporting engagement. Attestation engagement क्या होती है, जो भी काम होता है, मतलब ये मैंने बोला ना सब्जेक्ट मैटर होता है, सब्जेक्ट मैटर को क्राइटेरिया से मैच करना होता है, कंपेयर करना होता है, फिर उसके बाद फाइनल आउटकम आता है। तो ये जो काम होता है तीनों, ये इवेल्युएट करना, कंपेयर करना, ये सारा काम पहले ही मैनेजमेंट करके दे देती है, ऑडिटेबल एंटिटी करके दे देती है। अब मेरे को केवल फाइनल चेक करके केवल साइन करना है, ये मेरे को केवल चेक करके साइन करना है। ये होता है फाइनेंशियल ऑडिट में। फाइनेंशियल ऑडिट जो अपन करते हैं, फाइनेंशियल ऑडिट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपनी वगैरह बना के देती है। पर अगर कोई ऐसी इंगेजमेंट हो जिसके अंदर मुझे एज एन ऑडिटर मैं ही उस सब्जेक्ट मैटर को वेरिएंस निकालूंगा, वही सब्जेक्ट मैटर को क्राइटेरिया से कंपेयर करके वेरिएंस निकालूंगा, सब्जेक्ट मैटर इंफॉर्मेशन बनाऊंगा, तो उसके बाद फिर मैं सब कुछ चेक करके उस पर मैं खुद साइन करूंगा, पूरा काम मेरा हुआ, तो उसको कहेंगे डायरेक्ट रिपोर्टिंग एंगेजमेंट, इसको कहेंगे डायरेक्ट रिपोर्टिंग एंगेजमेंट। और बाकी वरना अटेस्टेशन एंगेजमेंट जिसमें मुझे केवल साइन करके आने, मुझे केवल साइन करके आने वहां पे, ठीक है। तो अटेस्टेशन एंगेजमेंट फाइनेंशियल ऑडिट पे लगता है, एमसीक्यू पॉइंट है भाई, ध्यान रखना, एमसीक्यू पॉइंट है, अटेस्टेशन एंगेजमेंट फाइनेंशियल ऑडिट, और बाकी के परफॉर्मेंस ऑडिट और कंप्लायंस ऑडिट पे डायरेक्ट रिपोर्टिंग। जनरल प्रिंसिपल क्या होता है PSU audit का? जनरल प्रिंसिपल क्या होता है PSU audit का? भाई PSU audit का जनरल प्रिंसिपल मैंने आईपीसीसी में ही पढ़ लिया था, मैंने आईपीसीसी में ही पढ़ लिया था कि ऑडिट रिस्क और मटेरियलिटी का डॉक्यूमेंटेशन ऑडिट टीम करेगी। मैंने आईपीसीसी में पढ़ लिया था कि ऑडिट रिस्क और मटेरियलिटी का डॉक्यूमेंटेशन ऑडिट टीम करेगी। मैंने आईपीसीसी में क्या पढ़ा था कि ऑडिट रिस्क और मटेरियलिटी का डॉक्यूमेंटेशन ऑडिट टीम ही करेगी। मैंने आईपीसीसी में पढ़ लिया था कि ऑडिट रिस्क और मटेरियल का डॉक्यूमेंटेशन ऑडिट टीम ही करेगी। आईपीसीसी मतलब जनरल प्रिंसिपल क्या होता है जो आपको PSU audit करते हुए ध्यान रखना पड़ेगा। भाई आपको इंडिपेंडेंस होना चाहिए, हो, होना चाहिए आपको अगर ऑडिट कर रहे हो तो। आईपीसीसी, पी से आपको प्रोफेशनल जजमेंट रखना पड़ेगा, सी से आपको कम्युनिकेशन करना पड़ेगा आपको टाइम टू टाइम मैनेजमेंट के साथ, सी से एक और बार क्वालिटी कंट्रोल मेजर अपनी फर्म के अंदर रखने पड़ेंगे। ऑडिट रिस्क मटेरियलिटी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह ये चीजें का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऑडिट रिस्क का डॉक्यूमेंट, ऑडिट रिस्क और मटेरियल का डॉक्यूमेंटेशन ऑडिट टीम करेगी, ऑडिट रिस्क और मटेरियल का डॉक्यूमेंटेशन ऑडिट टीम करेगी, ठीक है। ये हो गई अपनी ट्रिक याद करने की। ये नॉर्मल है, ये ठीक है, एक बार यू देख लेना। प्रिंसिपल क्या होते हैं, ऑडिट प्रोसेस क्या होता है एक तरीके से। मैं प्लानिंग करूंगा ऑडिट की, प्लानिंग कैसे करूंगा, जो टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट आया उसको समझूंगा, फिर देखूंगा कहाँ कहाँ पे रिस्क और फ्रॉड हो सकती है, सबसे मेरा प्लान बनाऊंगा। पहले टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट उसको समझूंगा, फिर कहाँ कहाँ से रिस्क और फ्रॉड हो सकती है वो सोचूंगा, उस हिसाब से मेरा ऑडिट प्लान बनाऊंगा, ऑडिट करूंगा, फिर फाइनल रिपोर्टिंग कर दूंगा। नॉर्मल चीज है, इसको छोड़ो।
अब ये देखो, ये होता है रोल ऑफ सी एंड एजी कि ऑडिट कंपनी के, सॉरी गवर्नमेंट कंपनी के अंदर आपको सी एंड एजी का ऐसे क्या रोल होता है, वो क्या क्या चीजें उसके हाथ में होती है, उसका किस किस चीजों पे अधिकार होता है। ये बहुत बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है। वो सबसे पहले तो अपॉइंटमेंट खुद करेगा। एक तो अपॉइंटमेंट अपन जानते हैं, अपने कंपोनेंट में पढ़ रखा है one thirty nine subsection five seven और ये सब, ये तो यहाँ पे आ जाएगा, ये, ये वाला रिमूवल का आ गया, ये रिमूवल का आ गया, ये फर्स्ट अपॉइंटमेंट, ये सेकंड अपॉइंटमेंट, मतलब first appointment auditor, second appointment auditor, removal, सब कुछ किसके हाथ में होता है, गवर्नमेंट कंपनी का। ये सब होता है पी उसके सी एंड एजी के हाथ में होता है, ठीक है। तो एक तो अपॉइंटमेंट रिमूवल इसके हाथ में पावर होगी, किसके हाथ में, सी एंड एजी के हाथ में पावर होगी। फिर एक अपन ने गवर्नमेंट उसी में कंपनी में पढ़ लिया था, मैं आपको ज्यादा ध्यान नहीं दूंगा। सप्लीमेंट्री ऑडिट और टेस्ट ऑडिट भी वो गवर्नमेंट कंपनी की करवा सकता है C and AG. Supplementary audit within sixty days of receiving of audit report, sixty days के अंदर अंदर within sixty days of receiving of audit report मैं सप्लीमेंट्री ऑडिट ऑर्डर कर सकता हूँ, सी एंड एजी ऑडिट कर सकती है। फिर एक चीज यहाँ पे एक और नई चीज आएगी जो सप्लीमेंट्री ऑडिट के जो कमेंट्स वगैरह आएंगे, सी एंड एजी ने जो सप्लीमेंट्री ऑडिट कराई तो उसके ऊपर कुछ कमेंट वगैरह सी एंड एजी भी देगी, सी एंड एजी कमेंट देगी सप्लीमेंट्री ऑडिट के, तो सी एंड जो भी वो सप्लीमेंट्री ऑडिट के कमेंट वगैरह होगी वो मैंडेटरी है कि वो सप्लीमेंट्री ऑडिट की रिपोर्ट और सी एंड एजी के कमेंट जिस जिसको आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेजे, जिस जिसको आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेजे उन उनको आपको वो सी एंड एजी के कमेंट और वो ऑडिट की रिपोर्ट, सप्लीमेंट्री ऑडिट की रिपोर्ट भेजनी पड़ेगी और एजीएम में उस उनका पूरी चीज का डिस्कशन होगा, सप्लीमेंट्री ऑडिट का, सी एंड एजी के कमेंट का एजीएम के अंदर डिस्कशन भी होगा। Any comment given by the C&AG shall be sent to by the company to every person entitled to audited financial statement, जिस जिसको जाएंगे वो सब जाएंगे और एजीएम में प्लेस भी होगा, वहां पर डिस्कशन भी होगा इस मैटर के बारे में। टेस्ट ऑडिट ये मैंने तुमको बता दिया था, if you may consider necessary, if consider necessary, ठीक है। अब टाइप ऑफ ऑडिट कौन कौन सी होती है पीएसयू में? फर्स्ट होती है फाइनेंशियल ऑडिट, जो हर जगह होती है। फाइनेंशियल ऑडिट मतलब तुम जानते हो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ऑडिट एक तरह से, जिसमें मैं मेरा ओपिनियन, मैं मतलब एज एन ऑडिटर मैं अपना ओपिनियन देता हूँ कि financial statement true and fair है, वही वाली नॉर्मल फाइनेंशियल ऑडिट है, इसमें मेरे को तुमको समझाने की जरूरत नहीं है। फिर सर एक आती है कंप्लायंस ऑडिट पीएसयू में। पीएसयू में कंप्लायंस ऑडिट होती है कि जितने जो भी ट्रांजेक्शन हुआ है, जो भी ट्रांजेक्शन हुआ है पीएसयू के अंदर, वो ट्रांजेक्शन लॉ एंड रेगुलेशन को भी कंप्लायंस करता हो, कंपनी की पॉलिसी को भी कंप्लायंस करता हो, जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन है सबको कंप्लायंस करता हो, मतलब वो ट्रांजेक्शन सही होना चाहिए, पब्लिक के इंटरेस्ट में होना चाहिए, लॉ एंड रेगुलेशन को कंप्लायंस करके होना चाहिए। ओवरऑल जो भी ट्रांजेक्शन कराया आपने लीगली कराया एक तरीके से। तो जो एक्टिविटी, जो जो भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करा है वो कंप्लाई करता है सारे मटेरियल रिस्पेक्ट में, सारी regulator regulations and rule and regulation को, मतलब सारी रेगुलेटरी को और other rules and regulation compliance को भी वो कंप्लाई करता है, ठीक है। जितने भी ट्रांजेक्शन हुए इसमें दो चीजें, एक तो रेगुलेटरी मतलब लॉ एंड रेगुलेशन का कंप्लायंस होता है, और एक होता है कि एक जो प्रोप्राइटरी ऑडिट, जो प्रोप्राइटरी पढ़ते हैं ना कि बेस्ट मैनर में डिसीजन लेना चाहिए, चाहे लॉ एंड रेगुलेशन नहीं बोलता है वो चीज फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन इसको कंप्लाई करे, पर अगर पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर है तो आप उसी तरह से ट्रांजेक्शन करो ना। कोई ट्रांजेक्शन पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है, चाहे लॉ एंड रेगुलेशन उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा, पर कोई ट्रांजेक्शन पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है तो आप मत करो ना ऐसे ट्रांजेक्शन, क्यों गलत कर रहे हो। तो प्रोप्राइटरी ट्रांजेक्शन का प्रोप्राइटरी नेचर भी आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है।
और फिर उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट। कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट मतलब सारी चीजों की ऑडिट, सब कुछ, मतलब सब कुछ वेरिएट करना है आपको कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट में। जो कहीं भी किसी भी ऑडिट के अंदर नहीं आ रहा है, कंप्लायंस फाइनेंशियल ऑडिट में कुछ नहीं आ रहा है, कंप्लायंस ऑडिट में कुछ नहीं आ रहा है, जितनी भी ऑडिट हो रही है उसके अंदर अगर कोई भी चीज छूट रही है वो कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट तय करेगा। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे इश्यूज देते हैं, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। जो, जो इशू है यहाँ पे क्वेश्चन भी ये दे रखा है, ये इश्यूज के रिलेटेड ही है, ठीक है। तो मेन कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट में it's efficiency cum performance audit. Company कैसी एफिशिएंसी, एफिशिएंसी मतलब जानते हो ना, इनपुट आउटपुट रेशियो, कम इनपुट लगाऊंगा ज्यादा आउटपुट निकालूंगा, कम इनपुट लगाऊंगा ज्यादा आउटपुट निकालूंगा, और कंपनी की परफॉर्मेंस कैसी है उससे मैं वीकनेस वगैरह चेक करूंगा। ये कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट में वैसे सब कुछ चेक होता है, कॉम्प्रिहेंसिव नाम से पता कर लो इसके, ठीक है। तो अब मैंने इसकी ट्रिक बनाई है कि कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट में क्या क्या चीज आपको एग्जामिन करनी है, उसमें क्या क्या ट्रिक होनी चाहिए। अगर अपन कोई इन्वेस्टमेंट करे, अगर अपन कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो पूरा आर एन डी कर लो, अपन कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे तो पूरा आर एन डी कर लो, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर लो कि कॉस्ट कितनी आएगी, कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी है, रिटर्न कितना है। मैं आर एन डी तो करूंगा ना भाई, ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट मैं कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट करने के बाद सब कुछ आर एन डी करूंगा कि इस इन्वेस्टमेंट में मुझे कॉस्ट कितनी आने वाली है, इसका रिटर्न कितना आने वाला है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी आने वाली है, रिटर्न कितना आने वाला है, और आगे मुझे फ्यूचर में इसके ऊपर कोई रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी लगेंगे क्या, आगे मुझे फ्यूचर में कोई रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी लगेंगे क्या, ठीक है। तो मैं कोई भी इन्वेस्टमेंट करूंगा तो उससे पहले आर एन डी करूंगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी है, कॉस्ट कितनी है, रिटर्न कितना है, आगे फ्यूचर में कोई रिपेयर एंड मेंटेनेंस लगेंगे क्या। अब इसका मतलब होता है कि कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट में मुझे देखना है कि एंटरप्राइजेस के अंदर कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट और प्रोग्राम है क्या, डिपार्टमेंट आर एन डी डिपार्टमेंट हर जगह होना चाहिए इंप्रूव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी इन्वॉल्व है, जितनी अपनी प्लेन कॉस्ट ऑफ कैपिटल थी उतनी है या उससे ज्यादा कॉस्ट लग चुकी है अपनी, जितना प्लेन रेट ऑफ रिटर्न, जितना अपन को प्लेन करा था कि इतना रेट ऑफ रिटर्न तो मिल ही जाएगा, उतना ही रेट ऑफ रिटर्न मिला, उतना रेट ऑफ रिटर्न अचीव हुआ नहीं हुआ है। और repair and maintenance, proper repair and maintenance का एक कोई रूल पॉलिसी वगैरह है ना, पता चला मशीन दस साल से रिपेयर वगैरह नहीं हुई तो मशीन को फिर स्क्रैप ही करना पड़ जाएगा, तो प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए रिपेयर एंड मेंटेनेंस की, ठीक है। तो एक तो इन्वेस्टमेंट करा तो मैंने आर एन डी करूंगा कि कॉस्ट कितनी है, रिटर्न कितना है, फ्यूचर में मुझे आगे रिपेयर एंड मेंटेनेंस करना पड़ेगा क्या, ये तो हो गया। फिर उसके बाद आप कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, मतलब आप कोई प्रोजेक्ट लगा रहे हो, तो एक भाई प्रॉपर प्लानिंग के साथ करना है। ये आप, मैंने बोला ना ऊपर अपन प्रोजेक्ट लगा रहे हैं, कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो भाई वो प्रॉपर प्लानिंग के साथ करना चाहे आपके इसके लिए कोई प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन की मशीन भी खरीदनी क्यों नहीं पड़े, मशीन मतलब सिस्टम। आप अगर कोई भी ऐसा ऊपर प्रोजेक्ट वगैरह लगा रहे हो तो पूरी प्रॉपर प्रोजेक्ट प्लानिंग से चलना है, ऐसा नहीं एडहॉक तरीके से कोई कुछ भी खरीद रहे हो, पूरी प्रॉपर प्रोजेक्ट प्लानिंग करना। इसके लिए चाहे आपको कोई प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन सिस्टम भी खरीदना पड़े, आपको इसके लिए कोई प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन सिस्टम भी खरीदना पड़े, ठीक है। तो प्रोजेक्ट पूरी प्रॉपर प्रोजेक्ट प्लानिंग करना, चाहे इसके लिए कोई प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन सिस्टम भी खरीदना पड़े सिस्टम। तो ये अपन को ये देखना है कि कोई पुअर प्रोजेक्ट प्लानिंग है क्या, पुअर प्रोजेक्ट प्लानिंग तो नहीं, प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए कोई प्लानिंग अच्छे से करी नहीं अपने। सिस्टम ऑफ प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन, जो भी पूरा सिस्टम है स्टार्टिंग से लेकर एंड तक का, वो साउंड सिस्टम है ना प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन के लिए, ठीक है। तो ये भी इसके रिलेटेड पॉइंट हो गया। फिर ये परचेज पॉलिसी रिलेटेड है, परचेज और प्रोडक्शन के रिलेटेड है। जितना प्रोडक्शन चाहिए था उतना अचीव हो गया कम कॉस्ट के अंदर, जितना प्रोडक्शन चाहिए था उतना अचीव हो गया कम कॉस्ट के अंदर, प्रोडक्शन प्लेन प्रोडक्शन अचीव हो गया। और जो परचेज पॉलिसी थी वो एडिक्वेट थी, मतलब कंट्रोल कॉस्ट, कॉस्ट अपन ने कम रिड्यूस करी है, कॉस्ट कंट्रोल मेजर है अपने, ठीक है। तो ये ये इशू अपन एग्जामिन करेंगे।
ओके डन, याद ऐसे ही होंगे, ऐसे ही याद करने हैं मेरे साथ साथ बार बार। ओके, अब हो गया प्रोप्राइटरी ऑडिट। अब प्रोप्राइटरी ऑडिट अब मैं तुमको मेन बताता हूँ, पहले ऊपर से मैंने सही से नहीं बताया था। प्रोप्राइटरी ऑडिट अब मेन मतलब होता है प्रोप्राइटरी ऑडिट का, भाई अगर आप कहीं पे भी पैसा खर्च कर रहे हो, अब कहीं पे भी आप पैसा खर्च कर रहे हो तो बिल्कुल अच्छी जगह, सही जगह सोच समझ के पैसा खर्च करना। एक होता है गवर्नमेंट का पैसा है, जो आके गवर्नमेंट के एम्प्लॉय है वो अंधाधुंध पैसा उड़ा रहे हैं, हर कहीं पे रोड बना रहे हैं जहाँ पे रोड की जरूरत ही नहीं है। वैसे रोड की जरूरत हर जगह, फिर भी एक एग्जाम्पल कुछ मिल नहीं रहा, ठीक है ना। मतलब आप डैम जहां बनाना है वहां नहीं बना रहे हो और जहां बनाना है वहां नहीं बना रहे हो, ठीक है, समझ गए ना। कुल मिला के जहां चाहिए वहां नहीं बना रहे हो, हर कहीं डैम बना रहे हो, या जिस जगह मेन पहले रोड की जरूरत ही नहीं है वहां पे आप कम पैसों में कोई दूसरी चीज से काम करवा सकते हो वहां कर रहे हो, मतलब अंधाधुंध पैसा उड़ा रहे हो और पब्लिक के इंटरेस्ट में जहां पैसा लगाना है वहां नहीं लगा रहे हो और हर कुछ कर रहे हो। कुल मिला के आपको ऐसा प्रूडेंस फाइनेंशियल प्रिंसिपल फॉलो करना है कि आप अगर पैसा खर्च कर रहे हो गवर्नमेंट का तो बिल्कुल समझदारी से करना है, बिल्कुल समझदार पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर करना है, लो एंड रेगुलेशन कंप्लायंस करके रखना है, कोड ऑफ कंडक्ट जो बनाए हुए पैसा खर्च करने के लिए कोड ऑफ कंडक्ट कुछ बना रखे हमने, उसी हिसाब से करना है। वो जो पैसा खर्च करा पब्लिक इंटरेस्ट में होना चाहिए, कोड ऑफ कंडक्ट में होना चाहिए था। ऐसा नहीं आप अंधाधुंध पैसा खर्च करो, आप ऐसा मान के पैसा खर्च करोगे कि वो पैसा अगर आपकी खुद की जेब का जाता तो क्या आप उस जगह लगाते क्या। एक प्रूडेंस, फाइनेंशियल प्रूडेंस जो लगाता है हर एक इंसान अपना खुद का पैसा खर्च करने के पहले, खुद का पैसा खर्च करने के पहले दस बार सोचेगा कि यार ये बेनिफिट है नहीं है, यहाँ पे फायदा होगा नहीं होगा, ये सब होता है। तो आप जब गवर्नमेंट का पैसा खर्च कर रहे हो डिपार्टमेंट को, तो आपको वही चीज फाइनेंशियल प्रूडेंस रखनी है कि ये पैसा खुद का मेरा पैसा होता तो क्या मैं यहाँ पे लगाता क्या, वही चीज यहाँ पे देखनी है मुझे। तो not restricted to financial compliance audit, ये एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस और इकोनॉमी भी चेक करता है प्रोप्राइटरी ऑडिट, ठीक है। अब यहाँ पे क्या ट्रांजेक्शन जो भी करा वो ट्रांजेक्शन पब्लिक के इंटरेस्ट में था, कॉमनली एक्सेप्टेड कस्टम और स्टैंडर्ड कोड ऑफ कंडक्ट जो बोला था, कोड ऑफ कंडक्ट बनाया हुआ होता है पैसा खर्च करने के लिए, उसको लेके करा, पब्लिक इंटरेस्ट में था ना वो पैसा वगैरह खर्च करा जो भी ट्रांजेक्शन करा अपन ने, और कॉमनली एक्सेप्टेड कस्टम में था और standard conduct PCC, public interest, commonly accepted custom और स्टैंडर्ड कंडक्ट। सो यहाँ पे क्या है, प्रोप्राइटरी ऑडिट, पी से पी प्रोप्राइटरी ऑडिट, पी से प्रोप्राइटरी ऑडिट, और यहाँ से पी से आप पीसीसी भी याद रखो, पी से प्रोप्राइटरी ऑडिट, यहाँ से पीसीसी भी। पीसीसी मतलब पब्लिक इंटरेस्ट में होना चाहिए, कॉमनली एक्सेप्टेड कस्टम में होना चाहिए, स्टैंडर्ड ऑफ कंडक्ट में होना चाहिए, अप्रोप्रिएट होना चाहिए भाई। पैसा जो आप करा नॉर्मल फाइनेंशियल प्रूडेंस लगाओ, पब्लिक के इंटरेस्ट में नहीं है। वेस्टफुल एक्सपेंडिचर मत करो जहाँ पे जरूरत ही नहीं है, आप वहां पे वेस्ट कर रहे हो आपके पैसे को। एक वो विजिलेंस लगाओ, वो दिमाग लगाओ कि अगर खुद का पैसा होता है, every officer exercise same vigilance in respect of own money, अगर खुद का पैसा भी होता ओन मनी का तो भी वो ऐसे ही खर्च करता क्या, खुद का दिमाग लगाता ना तब भी, उस हिसाब से आप पैसा लगाओ, ठीक है। तो अब ये भी चीज इंपॉर्टेंट आ गई, क्या क्या प्रिंसिपल आपको ध्यान रखने पड़ेंगे प्रोप्राइटरी ऑडिट में। आपको जब ऑडिट कर रहे हो प्रोप्राइटरी तो आपको देखना पड़ेगा कि जितना पैसा खर्च करना चाहिए था, जितनी डिमांड थी उतना ही लगाया ना, उससे ज्यादा तो नहीं लगाया। और सामने बाद में भी देखना पड़ेगा कि आप खुद के बेनिफिट के लिए तो पैसा यूज नहीं ले रहे।
खुद के बेनिफिट के लिए पैसा यूज तो नहीं ले रहे ना आप, ये वाला पैसा, ये हो सकता है आपको इनडायरेक्ट बेनिफिट मिल रहा है, खुद के बेनिफिट के लिए ले रहे, खुद का नहीं तो हो सकता है रिश्तेदार के बेनिफिट के लिए वो पैसा यूज ले रहे, गवर्नमेंट का पैसा रिश्तेदार के बेनिफिट के लिए यूज ले रहे, ऐसा भी नहीं है ना, खुद का बेनिफिट के लिए भी नहीं ले रहे, ओनली खुद के बेनिफिट के लिए भी नहीं ले रहे, रिश्तेदार के बेनिफिट के लिए भी नहीं ले रहे, और साथ में आपको कोई इससे इनडायरेक्टली गेन तो नहीं मिल रहा है ना सैलरी के अलावा। एक तो आपको सैलरी मिल रही है, इसके अलावा कोई ऐसा तो नहीं कि किसी को कमीशन मिल रहा है, आपने बोला, किसी ने बोला कि आप ये पैसा इसके लिए यूज ले लो, मैं आपका दो परसेंट कमीशन दे दूंगा, ऐसा कुछ तो आपको बेनिफिट नहीं मिल रहा है ना, वो चीज आपको देखनी है यहाँ पे। एक तो जितना मांग, जितना पैसे की डिमांड है, ओकेशन डिमांड करता है पैसा, उतना ही, उससे ज्यादा एक्स्ट्रा पैसा मत देना, उससे ज्यादा एक्स्ट्रा पैसा मत देना। और खुद का फायदा तो नहीं हो रहा, किसी मिलने का फायदा तो नहीं हो रहा, ओन एडवांटेज के लिए वो पैसा तो यूज नहीं कर रहा है ना, और या फिर किसी पर्टिकुलर पर्सन के बेनिफिट के लिए तो मतलब मिलने वाले का एक तरीके से वो एग्जाम्पल रखो, या फिर कोई एक्स्ट्रा आपको पैसा सैलरी के अलावा उससे तो नहीं मिल रहा है ना, apart from agreed remuneration no other avenue आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है। प्रोप्राइटरी ऑडिट में क्या क्या दिक्कत है, प्रोप्राइटरी ऑडिट में क्या दिक्कत आती है, आप प्रोप्राइटरी ऑडिट करते हो ऑडिटर, तो भाई प्रोप्राइटरी ऑडिट मैंने अभी समझाया ना आपको कि वेस्टफुल एक्सपेंडिचर तो नहीं है, वो तो नहीं है। भाई ये कैसे पता करे कि जितना पैसा डिमांड था उतना ही पैसा खर्च करा, भाई ये बहुत जजमेंटल टर्म है, बहुत सब्जेक्टिव टर्म है, कोई इसका मैन मेड रूल है, मैन मेड रूल नहीं है कि टेलर मेड रूल की यहाँ पे पांच लाख ही खर्च होना चाहिए, यहाँ पे दो लाख भी। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे पांच लाख खर्च होना चाहिए, मेरा जो सीनियर है वो बोल रहा है यहाँ पे दो लाख खर्च होना चाहिए, और उससे भी ऊपर सीनियर है वो बोल रहा है यहाँ पे आठ लाख खर्च होना चाहिए। सबका जजमेंट है तो अपना अपना कि कितनी डिमांड है यहाँ पे पैसों की, मतलब कितनी नीड है, वो जजमेंटल है। तो प्रोप्राइटरी ऑडिट में मेन सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व हो जाती है, इसलिए ऑडिट करना मुश्किल पड़ जाता है। और इसके अंदर ये कि प्राइवेट कंपनी के ऑडिट में जो जो अपन रूल लगाते हैं वो गवर्नमेंट कंपनी के ऑडिट में नहीं लग सकते। अब सेम एग्जांपल मैं आपको दूं, एरोप्लेन से एरोप्लेन से ट्रैवल करके अगर आप कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय जा रहा है तो अपन एक जना ऑब्जेक्शन उठाएगा कि भाई इतना पैसा क्यों खर्च कर रहा है, रेलवे से ही चले जाता छुक छुक गाड़ी से ही। पर एक ही जगह दूसरा बंदा बोल रहा है कि भाई सही करा प्लेन से जाके आपने टाइम सेविंग करी है तो टाइम सेविंग आपको बाद में हेल्प करेगी। तो ये सब जजमेंटल चीजें हो गई, ठीक है। ये एक मॉरल टर्म है, ये एक मॉरल टर्म है। फाइनेंशियल अकाउंट को तो आप वेरीफाई कर सकते हो, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो उसको वेरीफाई कर सकते हो, पर प्रोप्राइटरी ऑडिट में ये प्रॉब्लम है, आप उसको वेरीफाई नहीं कर सकते। इनहेरेंट सब्जेक्टिविटी है, डिफिकल्ट है कि पब्लिक इंटरेस्ट कहाँ पे इन्वॉल्व होगा नहीं होगा, कहाँ पे कस्टम आप चेक करोगे, स्टैंडर्ड चेक करोगे, ठीक है। जो प्राइवेट कंपनी के नॉर्म है वो गवर्नमेंट कंपनी पे एज इट इज नहीं लगा सकते, और वाइस वर्सा भी। और ये मैंने एयर से जो ट्रैवल बाय एयर से एग्जाम्पल दिया वो वो वाली चीज है, ठीक है। अब ये हो गया प्रोप्राइटरी एलिमेंट। प्रोप्राइटरी एलिमेंट मतलब कंपनीज एक्ट के अंदर क्या क्या दे रखे हैं, कारो ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर कि कंपनीज एक्ट के अंदर एक वो प्रोप्राइटरी एलिमेंट वाला मैंने पढ़ा नहीं था तुमको, सेक्शन वन फोर्टी थ्री सबसेक्शन वन, और अगर कंपनी और तुमने नहीं देखा हो तो उसके अंदर मैंने तुमको ट्रिक दी थी A B C D E F वाली। ए से क्या advance and loan, advance and advance वाला था, बी से बुक्स एंट्री वाला था, सी से कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट सेल वाला था, ठीक है, वो वाला पढ़ाया था, डी से डिपॉजिट वाला था, ई से पर्सनल एक्सपेंस वाला था, मतलब ई पर्सनल एक्सपेंस, वो एग्जांपल पढ़ाया था वन फोर्टी थ्री। वो प्रोप्राइटरी एलिमेंट ही चेक करता है, वो प्रोप्राइटरी चीजें होती है ना वो उन्हीं के रिलेटेड है। तो प्रोप्राइटरी एलिमेंट कंपनीज एक्ट के अंदर वहां पे दे रखे, कारो ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर भी इन क्लोजेस के अंदर दे रखे है, वहां पे जाके रेफर कर लेना, टिक मार लेना कि पीएसयू के अंदर इसको प्रोप्राइटरी एलिमेंट के रखा है, वहां पे टिक मार लेना। मतलब इतने एज सच को इंपॉर्टेंट नहीं है, और वहां पे मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ इसलिए वापस रिपीट क्यों कराऊँ, ठीक है।
अब आगे परफॉर्मेंस ऑडिट। परफॉर्मेंस ऑडिट मतलब सीधी बात है, परफॉर्मेंस ही चेक करें अपन, क्या कर रहे हैं, परफॉर्मेंस ही तो चेक करें परफॉर्मेंस ऑडिट के अंदर कि कंपनी की परफॉर्मेंस कैसी है, जो पीएसयू है उसकी पीएसयू की परफॉर्मेंस कैसी है, परफॉर्मेंस कैसे यहाँ पे इवैल्यूएट करेंगे। परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करने के लिए अपन को इफिशियंसी, इफेक्टिवनेस, इकोनॉमी, इकोनॉमी मतलब सही पैसे के अंदर इवैल्यूएट हो गई, इफिशियंसी मतलब कम इनकम, कम इनपुट में ज्यादा आउटपुट निकाला नहीं निकाला, इफेक्टिव मतलब फाइनल ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया, ये तुमको पता होगा, एफिशिएंसी इफेक्टिवनेस इकोनॉमी होगा। अब पहले ये बताओ कि फाइनेंशियल ऑडिट कराते क्यों है, परफॉर्मेंस ऑडिट कराते क्यों है? भाई पब्लिक अकाउंटेबिलिटी, अगर आप पब्लिक से टैक्सेस ले रहे हो, पब्लिक से टैक्सेस ले रहे हो तो पब्लिक की अकाउंटेबिलिटी भी तो करनी पड़ेगी ना आपको। अकाउंटेबिलिटी की ऑडिट करके पब्लिक से इतना सारा पैसा तो ले लिया, अब हम वो भी तो देखेंगे ना कि आपका जो परफॉर्मेंस आपकी सही है नहीं है। स्टेक होल्डर से इतना पैसा ले लिया, शेयर होल्डर से इतना पैसा ले लिया, तो आपकी परफॉर्मेंस इवेल्युएट कराएगा ही ना सामने वाला बंदा कि पता चला पैसा लेके वो जेब में खा रही है क्या, डका रही है उस पैसे को। जो आपका एम था एफिशिएंसी इफेक्टिवनेस इकोनॉमी से अचीव हुआ नहीं हुआ है वो ऑब्जेक्टिव, वो चीजें चेक करने के लिए करानी पड़ेगी। तो अकाउंटेबिलिटी के लिए, डिसीजन मेकिंग के लिए, करेक्टिव एक्शन के लिए, एक तो अकाउंटेबिलिटी, स्टेक होल्डर को अकाउंटेबिलिटी मिलेगी परफॉर्मेंस ऑडिट से, उसको रिजल्ट पता पड़ेगा कि अचीव हुआ नहीं हुआ ऑब्जेक्टिव, अकाउंटेबिलिटी। साथ में अकाउंटेबिलिटी के बाद आपको आपका खुद का डिसीजन मेकिंग पता पड़ेगा कि इस बार अचीव नहीं हुआ, मतलब मेरी ये ये गलतियां थी ऑडिट मुझे पता पड़ेगी, तो मैं अगली बार को करेक्ट भी करूंगा, उसको डिसीजन मेकिंग और करेक्टिव एक्शन भी लूंगा। तो independent assessment of performance of a government organisation for public accountability, decision making and corrective action, PDC. ऊपर क्या था, पीसीसी, ऊपर वाले में प्रोप्राइटरी ऑडिट में, परफॉर्मेंस ऑडिट में क्या है, पीडीसी, पीडीसी, ठीक है, public accountability, decision making, corrective action. चलो अब इकोनॉमी तुमको पता है, कम लोवेस्ट कॉस्ट ऑफ रिसोर्सेज में तुम ज्यादा से ज्यादा काम कर लो, लोवेस्ट कॉस्ट के अंदर, मतलब कॉस्ट कम रख के आपको काम करना है पूरा का पूरा। इफिशियंसी, इफिशियंसी वो ही कम इनपुट लगाया, मतलब इनपुट आउटपुट रेशियो, कम इनपुट लगाया और ज्यादा आउटपुट निकाला, वेस्ट वगैरह कम होने दिया। तो अब आपको ऑडिट में क्या क्या एस्पेक्ट देखने पड़ेंगे इफिशियंसी ऑडिट के अंदर, इफिशियंसी ऑडिट में क्या क्या आपको एस्पेक्ट देखने पड़ेंगे भाई? इफिशियंसी ऑडिट के अंदर मुझे देखना पड़ेगा, मैं अगर इफिशियंसी ऑडिट कर रहा हूं तो मुझे देखना पड़ेगा सारे के सारे जितने भी प्रोसीजर एंटिटी के वो इफेक्टिव है, वो इफिशिएंट है, सॉरी इफिशियंसी ऑडिट कर रहा हूं तो इफिशियंसी देखूंगा, तो सारे के सारे जितनी भी ऑपरेटिंग प्रोसीजर है वो इफिशियंसी। इफिशियंसी ऑडिट कर रहा हूं तो मुझे देखना पड़ेगा ना सारे के सारे प्रोसीजर इफिशिएंट है, सारे के सारे प्रोसीजर इफिशिएंट है। भाई इफिशिएंट कैसे देखेगा तू? मैं देखूंगा रिसोर्सेस परचेस कर रहे वो, जब वो रिसोर्सेस परचेस करे तो परचेस पॉलिसी इफिशिएंट है, परचेस पॉलिसी इफिशिएंट है। फिर उस रिसोर्सेस को जब यूज ले रहे, उस रिसोर्सेस को जब यूज ले रहे तो यूज भी बिल्कुल इफिशिएंट तरीके से कर रहे हैं। फिर यूज लेने के बाद जो थोड़े बहुत रिसोर्सेज बच गए उसको प्रोटेक्ट भी अच्छे से कर रहे हैं, उसको प्रोटेक्ट भी अच्छे से कर रहे हैं, ठीक है। और फाइनली जो ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ वो भी इफेक्टिवली अपना ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया, इफिशिएंटली और इफेक्टिवली ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया, इफिशिएंटली और इफेक्टिवली ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया। तो मैंने क्या बोला, मैं देखूंगा सारे के सारे प्रोसेसर, ऑपरेटिंग प्रोसेसर इफिशिएंट है, किसके रिलेटेड प्रोसेसर, परचेज और यूज के रिसोर्स रिलेटेड सारे के सारे ऑपरेटिंग प्रोसेसर है। मैं क्या देखूंगा, सारे के सारे ऑपरेटिंग प्रोसेसर है वो इफिशिएंट है।
ठीक है, कैसे परचेज के रिलेटेड एक तो मतलब साउंड प्रोक्योरमेंट पॉलिसी होनी चाहिए, और यूज के रिलेटेड भी, जो यूज कर रहा हूं मैं ह्यूमन फाइनेंशियल अदर रिसोर्सेज वो एफिशिएंटली यूज ले रहा हूँ, और optimum amount of resources use ले रहा हूँ, ठीक है, यूज भी करना और बचे हुए जो यूज करने के बाद रिमेनिंग रिसोर्सेज बच गए उनको प्रोटेक्ट भी करना, उनको प्रोटेक्ट भी करना, ठीक है, रिसोर्सेज आर प्रॉपरली प्रोटेक्टेड। फिर उसके बाद जो ऑब्जेक्टिव है वो मेरा इफेक्टिवली अचीव हो गया, ऑब्जेक्टिव इफिशिएंटली और इफेक्टिवली अचीव हो गया, ऑब्जेक्टिव इफेक्टिवली, कॉस्ट इफेक्टिवली और इफिशिएंटली, डन। ये आपको याद हो गया, एफिशिएंट इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, वैसे तो करा ही दिया होगा, हो ही गया होगा, आपको याद हो ही गया, ठीक है। अब सेम चीज इफेक्टिवनेस, इफेक्टिव मतलब इकोनॉमी इफिशिएंसी, इफेक्टिव मतलब आपका गोल अचीव हो गया, फाइनल गोल जो था आपका, फाइनल ऑब्जेक्टिव था जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशन का, वो ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया, objectives are achieved, objectives are achieve. तो अब ये अचीव हुआ नहीं हुआ मुझे ये कैसे देखना पड़ेगा, मैं भाई एज एन ऑडिटर मैं सबसे पहले जाऊंगा, उसको पूछूंगा भाई आपका डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया क्या, आपका डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया क्या? वो बोलेगा हाँ भाई हो गया, वो बोलेगा हाँ भाई हो गया। तो बोलेगा यार इतनी सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस तो नहीं लग रही, बोला तो बोला ऑब्जेक्टिव अचीव तो हो गया, हाँ भाई इतनी सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस तो नहीं लग रही, कोई अल्टरनेटिव मेजर नहीं इवेल्युएट करेगा तुमने, कोई अल्टरनेटिव मेजर भी इवेल्युएट कर लेते कोई इसको करने के, या आपने जिस मेथड से आपने काम करा है उसका कोई अल्टरनेटिव मेजर कर लेते ना, क्योंकि इससे तो इतनी सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस लग नहीं रही। तो कहा भाई मैंने अल्टरनेटिव मेजर भी इवेल्युएट करे थे पर किसी में लॉज एंड रेगुलेशन कॉन्ट्राविन हो रहे थे, वो जो अल्टरनेटिव मेजर थे ना वो दो नंबर के काम हो रहे थे, फिर उसके अंदर किसी में लॉ एंड रेगुलेशन कॉन्ट्राविन हो रहे थे, या फिर किसी में वर्क की डुप्लीकेसी हो रही थी, डुप्लीकेसी ओवरलैपिंग हो रही थी, तो वो तो नहीं जमेगा। मैंने कहा चलो तो चलो ठीक है, तो अब जो आप कर रहे हो ना उसी को मेंटेन रखो, उसी पे अच्छा सा कंट्रोल लगा के रखो, मॉनिटर करते रहो आपकी परफॉर्मेंस, आपने जो करा उसी पे कंट्रोल लगा लो, मॉनिटर करते रहो आपकी परफॉर्मेंस, ठीक है। तो अब भाई डिजायर्ड रिजल्ट अचीव हो गया क्या, डिजायर्ड रिजल्ट अचीव हो गया क्या, determine the extent to which, extent to which program achieve desired result, extent to which कितने एक्सटेंट तक प्रोग्राम ने डिजायर्ड रिजल्ट अचीव हुआ। उन्होंने यार इतना डिजायर्ड रिजल्ट अचीव तो हो गया पर इतना सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस तो नहीं रहा, इतना सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस। फैक्टर इनहिबिटिंग, कौन कौन से फैक्टर सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस पे रोक रहे थे, क्या आपने दूसरे अल्टरनेटिव नहीं देखे क्या, क्योंकि ये तो सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस दे नहीं रहा था, तो बोलेगा मैनेजमेंट ने दूसरे अल्टरनेटिव नहीं देखे क्या, मैनेजमेंट कंसीडर अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव जो ज्यादा इफेक्टिव हो, alternative manage whether management consider alternative जो ज्यादा इफेक्टिव हो, वो उन्होंने देखे नहीं देखे। वो बोलेगा हाँ मैंने देखे पर कोई लॉ एंड रेगुलेशन का कंप्लायंस नहीं कर रहा था, compliance with law and regulation, या फिर किसी में जो प्रोग्राम के जो प्रोग्राम्स थे अलग अलग तरह के प्रोग्राम, वो डुप्लीकेट हो रहे थे, ओवरलैपिंग हो रहे थे, सब्स्टिट्यूट हो रहा था, कॉम्प्लीमेंट हो रहा था, डुप्लीकेट ओवरलैपिंग हो रहे थे, इसलिए वो वाला अपन उस वाले मेथड से अपन नहीं जा पाए, ठीक है। फिर चलो ठीक है, आपने जो अचीव करा उसी को मॉनिटर करते रहो प्रॉपर तरीके से। Effectiveness of program, adequately management control system for monitoring, ठीक है, मैं एक कंट्रोल लगा दो अच्छा सा कि जो अभी आपने हासिल करा है उसी को मॉनिटर करते रहो, उसी पे रहना आप।
उसके बाद planning of performance audit, planning for performance audit, ये मैं एक काम करता हूँ, चलो यही बता देता हूँ। आप परफॉर्मेंस ऑडिट कर रहे हो तो उसकी प्लानिंग कैसे करोगी, और परफॉर्मेंस ऑडिट करनी है तो आपको, भाई मैं अगर प्लानिंग ऑडिट कर रहा हूँ सबसे पहले सामने वाले को समझूंगा, एंटिटी का प्रोग्राम, अंडरस्टैंडिंग द एंटिटी, सामने वाले को समझूंगा मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, सामने वाले को समझूंगा मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है। भाई ऑडिट करने जा रहे हो तो पहले सामने वाले को अच्छे से समझनी पड़ेगी, प्लानिंग बनानी पड़ेगी, तभी तो आप ऑडिट करोगे ना। तो पहले मैं प्लानिंग बनाने के लिए सामने वाले को समझूंगा, फिर देखूंगा मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके अंदर मेरे को ऑडिट के अंदर क्या फाइंड करना है, सामने वाला कौन है, मतलब सामने वाले को समझूंगा, अंडरस्टैंड सामने वाला, उसके बाद मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, सामने वाला कौन है, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके बाद ये दोनों पता पड़ गए। उसके बाद में मेरे ऑडिट के क्राइटेरिया, ऑडिट के अप्रोच, उसके बाद क्या करूंगा मैं मेरे ऑडिट के क्राइटेरिया देख लूंगा, ऑडिट की जो अप्रोच है वो सब बना लूंगा कि अब मेरे को जब सामने वाले को देख लिया, मैंने खुद को भी देख लिया क्या चाहिए, सामने वाले को भी देख लिया, खुद को भी देख लिया, मेरे को क्या चाहिए, सामने वाला कैसा है, मुझे क्या चाहिए। उसके बाद में अब ऑडिट का क्राइटेरिया, ऑडिट की अप्रोच, मुझे कौन कौन से टीम मेंबर चाहिए, क्या क्या क्वेश्चन पूछना है मुझे सामने वालों से, क्या क्या मैट्रिक्स रहेगी, ऑडिट टीम की मैट्रिक्स भी तो रहेगी कि इसके नीचे ये काम करेगा, इसके नीचे ये काम करेगा, वो ये सब चीजें मैं डिसाइड कर लूंगा जब सामने वाले कर लिया। अब ये नॉर्मल चीजें, ठीक है। तो क्या सामने वाले को समझो, अंडरस्टैंडिंग द एंटिटी, और मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके बाद में ऑडिट का क्राइटेरिया, ऑडिट का अप्रोच, ऑडिट की क्राइटेरिया, ये वाला पहले फोर्थ पॉइंट यहाँ पे, ऑडिट का क्राइटेरिया, ऑडिट की अप्रोच, और सामने मुझे उससे क्या क्या क्वेश्चन पूछना है, ऑडिट क्राइटेरिया, ऑडिट अप्रोच, मुझे उससे क्या क्या क्वेश्चन पूछना है, मेरी टीम में कौन कौन बंदे चाहिए और किस किस मैट्रिक्स पे वो काम करेंगे, वो सब पूरा टाइम टेबल वगैरह मैं बना लूंगा। फिर फाइनली जो फाइनल ऑडिट का मेरा प्रोग्राम होगा, प्लानिंग होगी, वो मैं एंटिटी को इंटीमेट कर दूंगा, एंटिटी को इंटीमेट कर दूंगा मेरा प्रोग्राम, ठीक है। ये मेरी ऑडिट की प्लानिंग होगी। सामने को समझूंगा पहले, सामने को समझूंगा खुद का क्या ऑब्जेक्टिव है, उसके बाद मेरी ऑडिट का अप्रोच, ऑडिट के क्राइटेरिया, अप्रोच सब देखूंगा कि मेरे को सामने वाले से क्या क्या क्वेश्चन पूछने हैं, मेरी में टीम में क्या क्या, कौन कौन से टीम में बंदे रहेंगे, उसमें कौन कौन सी मैट्रिक्स पे काम करेंगे, किस टाइम टेबल पे काम करेंगे, और फाइनली मैं उसको इंटीमेट कर दूंगा मेरा प्रोग्राम, ठीक है। अब एक source of understanding entity, first के अंदर यही था ना, अंडरस्टैंड कैसे करोगे एंटिटी को, यार तुम पढ़ लेना, कोई सेंस नहीं है, बहुत नॉर्मल चीज है। कैसे आप एंटिटी को समझ सकते हो, एंटिटी के खुद के जो इंटरनल डॉक्यूमेंट होते हैं या फिर जो जो भी पार्लियामेंट जो पॉलिसी वगैरह बनाता है, क्योंकि पीएसयू है, पीएसयू है, रेलवे डिपार्टमेंट है, इसके बारे में अलग अलग लेजिस्लेशन वगैरह बनते हैं, तो वो पढ़ के भी मैं उस डिपार्टमेंट के बारे में जान जाऊंगा। पॉलिसी डॉक्यूमेंट, स्पेशल रिसर्च, पहले की audit, past audit, media coverage, इन सब के बारे में, इन सबसे मैं एंटिटी के बारे में पता लगा लूंगा, नॉर्मल चीजें। ये एक एग्जाम में आया हुआ है, क्वेश्चन भी मैंने दे रखा है। क्राइटेरिया, ऑडिट क्राइटेरिया, क्राइटेरिया मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड सेट करना, बेंचमार्क सेट करना। तो वो बेंचमार्क आप कैसे सेट करोगे, बेंचमार्क या तो मैं खुद की एंटिटी को देख के सेट करूंगा, या तो खुद की एंटिटी को देख के सेट करूंगा, या बाहर वाली एंटिटी को देख के सेट करूंगा। खुद की एंटिटी या बाहर वाली एंटिटी या एक्सपर्ट, खुद की एंटिटी या बाहर वाली एंटिटी या एक्सपर्ट, खुद की एंटिटी या बाहर वाली एंटिटी या एक्सपर्ट, खुद की एंटिटी या बाहर वाली एंटिटी या एक्सपर्ट, ना मेरा ना तेरा एक्सपर्ट का, ना मेरा ना तेरा या एक्सपर्ट का। एक्सपर्ट में भी तीन चीजें आएगी, या तो मैं खुद के अंदर की इंटरनल मैनुअल, मेरी खुद की इंटरनल मैनुअल होगी ना, मेरी खुद की कंपनी की मैनुअल बना के होगी कि स्टैंडर्ड बेंचमार्क बनाने के लिए मुझे ये ये चीजें चेक करनी है, खुद का मेरा मैनुअल भी बना हुआ है, तो ठीक है, या तो मैं पहले खुद की मैनुअल चेक करूंगा, खुद की मैनुअल, खुद की मैनुअल और खुद की पॉलिसी, ये तो क्या हो गया खुद का इंटरनल।
खुद की मैनुअल और खुद की पॉलिसी, खुद की एंटिटी के अंदर से चेक कर लूंगा मैं बेंचमार्क बनाना है तो खुद की मैनुअल और खुद की पॉलिसी या फिर बाहर वाली entity, use by the same entity और अदर एंटिटी बाहर, या फिर एक्सपर्ट। एक्सपर्ट कैसे, एक्सपर्ट की या तो एक्सपर्ट की मदद ले लूंगा मैं, एक्सपर्ट की मदद ले लूंगा, या फिर एक्सपर्ट ने कोई साइंटिफिक तरीका निकाला होगा बेंचमार्क बनाने का तो वो एरिया देखूंगा, वो साइंटिफिक तरीका जो निकाला होगा वो कहाँ डाला होगा, उसने किसी लिटरेचर में पब्लिश करा होगा ना, उसने किसी लिटरेचर में पब्लिश ही तो करा होगा वो लिटरेचर बुक्स वगैरह में, तो वो पढ़ के मैं मेरा बेंचमार्क बना लूंगा, वो पढ़ के मैं मेरा बेंचमार्क बना लूंगा। तो या तो खुद की एंटिटी या बाहर वाली एंटिटी, खुद की मतलब खुद की एंटिटी के मैनुअल पॉलिसी, खुद की एंटिटी मैनुअल पॉलिसी बन के या फिर बाहर वाली सेम एंटिटी और अदर एंटिटी, उसके हिसाब से मैं बेंचमार्क तय कर लूंगा। या फिर एक्सपर्ट, एक्सपर्ट की कोई साइंटिफिक नॉलेज या उसकी बुक, एक्सपर्ट की कोई साइंटिफिक नॉलेज है, इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट का ओपिनियन या फिर कोई साइंटिफिक नॉलेज है उस बेंचमार्क तय बनाने का, बेंचमार्क तय करने का, तो वो, या फिर कोई लिटरेचर, सब्जेक्ट मैटर की लिटरेचर, एक्सपर्ट, एक्सपर्ट की साइंटिफिक नॉलेज है उसकी लिटरेचर, ठीक है। ये ट्रिक हो गई, उसको याद करनी। Deciding the audit approach, audit कैसे कैसे करनी है भाई, क्या फालतू बात है, तुमको ऑडिट करना आती है तुम पढ़ लेना, ये मतलब लेस इंपॉर्टेंट है, तुम पढ़ लेना इसको। अब आईसीआई ने एक एग्जांपल दे रखा है और आईसीआई के एग्जांपल मैं बहुत बार बोल चुका हूँ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आईसीआई एग्जांपल को आजकल बहुत बार क्वेश्चन बना के पूछ रही है एग्जाम के अंदर डायरेक्ट, तो वो एग्जाम्पल आपको करने ही करने हैं, मैं एग्जाम्पल कभी मिस नहीं करता हूँ, ठीक है। तो एग्जाम्पल है कि minimum wages act, minimum wages act जो मैंने एक बोला था, मिनिमम वेजेस एक्ट आईसीआई ने बना दिया, मतलब उन्होंने बनाया था गवर्नमेंट ने कि हर एक लेबर को इतनी मिनिमम वेजेस तो आपको देनी ही देनी पड़ेगी, मिनिमम वेज एक्ट बना दिया। तो अब आपको देखना है परफॉर्मेंस ऑडिट में कि मिनिमम वेजेस एक्ट बना तो दिया, अब वो मिनिमम वेजेस एक्ट इफेक्टिव भी है क्या, मतलब असली में इससे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पे फायदा हुआ है क्या कुछ, ये सब चीजें। तो अब आप परफॉर्मेंस ऑडिट कैसे करोगे, तो पहले तो भाई जो बंदा ऑडिट कर रहा है उसको इसके बारे में पूरी नॉलेज वगैरह होनी चाहिए, पूरी एक्ट के बारे में, पूरी इंडस्ट्री एक्ट और इंडस्ट्री के बारे में पूरी नॉलेज वगैरह होनी चाहिए। वो ढम्बू नहीं होना चाहिए, ढोल नहीं होना चाहिए, पता तो है ही नहीं उसको मिनिमम वेजेस एक्ट क्या ऑडिट करने पहुंच गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो पहले जो बंदा ऑडिट कर रहा है उसको प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए इस एक्ट वगैरह के बारे में, और फिर अब वो देखेगा कि standard of living before implementation of act और आफ्टर इंप्लीमेंटेशन ऑफ एक्ट कोई फर्क पड़ा है क्या, पहले भी वो पहले किस हिसाब से स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था लेबर्स का और अभी कितना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है लेबर्स का, वो देखना पड़ेगा। तो पहले तो नॉलेज होनी चाहिए बंदे को इंडस्ट्री, लेबर एक्ट, कॉन्ट्रैक्ट वगैरह की, फिर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा नहीं बढ़ा वो देखेगा। मिनिमम वेज एक्ट के अंदर कोई रिटर्न्स भी फाइल होते हैं, रिटर्न्स होते हैं ना, जैसे जीएसटी रिटर्न होता है, इनकम टैक्स रिटर्न होता है, वैसे इनके भी एक रिटर्न्स होते हैं मिनिमम वेजेस एक्ट को कंप्लायंस के, तो वो रिटर्न देखेगा कि वो जो रिटर्न फाइल गए वो रिटर्न को एज एन एविडेंस चेक करेगा। फिर वो चेक करेगा एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस और इकोनॉमी ऑफ दिस पॉलिसी, और वो ऐसे चेक करेगा कि डिपार्टमेंट में अलग अलग डिपार्टमेंट में कोऑर्डिनेशन तो है ना, पता चला पीएफ ईएसआई वाले में और अलग अलग जो भी डिपार्टमेंट है इनमें आपस में कोऑर्डिनेशन ही नहीं है, वो एक दूसरे का डाटा मर्ज ही नहीं कर रहे, चेक ही नहीं कर रहे, तो गड़बड़ की ज़्यादा एरिया है, ठीक है। फिर वो देखेगा जितना कंपनसेशन चाहिए था लोकल एरिया को देख के, हर जगह यूपी बिहार के अंदर कम कंपनसेशन चाहिए, राजस्थान में ज़्यादा चाहिए, या फिर वाइस वर्सा ऐसा है, तो उस हिसाब से ही चल रहा है ना उनका कंपनसेशन। ऐसा तो नहीं है ना अपने मेन में जो टेलर में रूल लगा दिया वो कुछ गलत जा रहा है, उस हिसाब से जितना एक्चुअल कंपनसेशन चाहिए था उनको उतना मिल रहा है ना, वो वो भी वैल्यूट करेगा।
अब एक और ये आईसीआई का इलस्ट्रेशन है जो आईसीआई ऑलरेडी क्वेश्चन भी बना चुकी है इसी का, ये क्वेश्चन भी है और इलस्ट्रेशन भी है, ठीक है। तो ऑडिट कर रही हो आप स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन की, तो आप वेदर द, आपको ये असर्टेन करना है कि cost of providing electricity is recover, जितनी मुझे कॉस्ट लग रही है इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने में उतनी मैं रिकवर भी कर रहा हूँ, मतलब उनसे इलेक्ट्रिसिटी आती है तुम्हारे घर में फ्री में आ रही है क्या, तुम पैसे देते हो ना उसके, तो वो उतनी में रिकवर हो रही है ना गवर्नमेंट को। तुम जैसे आधे लोग होते हैं ना, तुम जैसे जो तार डाल के बैठे जाते घर के बाहर इलेक्ट्रिसिटी की चोरियां करते हैं, वो वैसे वाले, ठीक है। तो उसके बाद वो देखना है कि जो ऑर्डर, सेल्स, सेल्स इनवॉइस, जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल वगैरह आता है वो टाइमली इशू हो रहा है ना, मीटर की बिलिंग वगैरह इफेक्टिव और इफिशिएंट है ना, कंट्रोल इफिशिएंट है ना, ये सब चीजें चेक करनी है। तो कि कौन सी ऑडिट हुई, कौन सी ऑडिट हुई है, ये हुई परफॉर्मेंस ऑडिट, क्योंकि ये सारे इलेक्ट्रिसिटी वाले डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस ही तो अपन चेक कर रहे हैं, पूरी परफॉर्मेंस चेक कर रहे हैं। ये कौन सी ऑडिट हुई, ये है परफॉर्मेंस ऑडिट। तो अब आप बताओ, दो ऑब्जर्वेशन दो, इसमें दो सैंपल ऑब्जर्वेशन दो कि कौन कौन से ऑब्जर्वेशन इससे बन सकते हैं। दो ऑब्जर्वेशन ये हो सकते हैं आईसीआई ने दिए कि मीटर डिफेक्टिव थे, मीटर डिफेक्टिव थे और एक percent of total revenue loss उसकी वजह से हो रहा था, मतलब one percent of sorry one percent of one percent of meter defective थे और तीस दिन के अंदर अंदर मीटर रिप्लेस हो जाने चाहिए थे, रिप्लेस हो जाने चाहिए था पर वो रिप्लेस नहीं हो पाए। ये एक ऑब्जर्वेशन हो सकता है कि मीटर डिफेक्टिव थे और सही टाइम पीरियड के अंदर वो रिप्लेस नहीं हो पाए। ये फर्स्ट ऑब्जर्वेशन हो गया मेरा। सेकंड ऑब्जर्वेशन है कि अंडर बिलिंग, मीटर खराब थे और उसकी वजह से मीटर आ, मीटर रेंट सही चार्ज नहीं कर रहा था। आपके घर में आना चाहिए था पाँच सौ रुपये का रेंट, पाँच सौ रुपये का बिल, फिर तो पाँच हज़ार का आता है फिर भी, पर पाँच सौ रुपये का बिल आना चाहिए था, पर आया असली में दो सौ रुपये का बिल आया। तो मीटर खराब था, इस वजह से गवर्नमेंट को लॉस हो रहा है। तो एक तो मीटर डिफेक्टिव था, उसको सही टाइम से रिप्लेस नहीं करा, और एक बिलिंग कम हो रही है उस मीटर से, ठीक है। फिर एक है discuss the steps of auditor for planning, planning of audit पढ़ाया था मैंने ऊपर नीचे ऊपर पढ़ाया था ना प्लानिंग ऑफ परफॉर्मेंस ऑडिट, वो यहाँ पे रेफर कर लेना है, मैंने लिखा हुआ है refer planning of performance audit. वापस सेम क्वेश्चन आ गया, planning of performance audit of sugar sugar industry, understand the entity, objective के सामने लगा, क्राइटेरिया, अप्रोच वाला वो वाला क्वेश्चन। अब हो गया आपका audit report of C and AG. Audit report जो सी एंड एजी की ऑडिट रिपोर्ट होती है उसके कैसे कंटेंट होते हैं, क्या फॉर्मेट होता है, भाई बहुत सिंपल है। गार पढ़ा तुमने, GAAR, general avoidance anti avoidance rule, income tax के अंदर पढ़ा होगा गार। अभी तो इनकम टैक्स हुई नहीं क्या, हो गई होगी शायद मेरे हिसाब से। तो गार उसके अंदर होता है जनरल, क्या था वो जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल वाला, तो वो गार वाला, वो गार तुमने पढ़ा होगा, वो गार्ड, उसके गार की फुल फॉर्म जो जाएगी यहाँ पे, वो गार की फुल फॉर्म दो सौ, हाँ तो गार, इसमें गार की फुल फॉर्म होगी फर्स्ट जनरल रिव्यू। आप जो कंटेंट उसमें कंटेंट जो लिख के दे रहे हो ना, आप कंटेंट जो डाल रहे हो उसके अंदर कंटेंट, ऑडिट रिपोर्ट के कंटेंट कैसे होने चाहिए, क्या होना चाहिए, तो वो गार के अंदर जनरल, सबसे पहले क्या जनरल रिव्यू, जो भी आप ऑडिट कर रहे हो उसका एक सबसे पहले जनरल रिव्यू, पूरा ब्रीफ अबाउट ऑडिट, जो मेरे कंक्लूजन थे, मतलब कंक्लूजन का सॉरी जो जो ऑब्जर्वेशन थे कि ऑब्जर्वेशन वगैरह, वो एक जनरल रिव्यू करा था मैंने सबसे पहले। वो जो ऑडिट रिपोर्ट है उसके अंदर क्या डालना है, जी से general review of government entity, introduction डालना है कि जनरल रिव्यू गवर्नमेंट एंटिटी ऐसी ऐसी है, ये बंदा चला रहा है, इतने सालों से चल रही है, मेरे जनरल रिव्यू में यही आउटकम आया, ये सब चीजें। फिर पहले तो आ गया जनरल रिव्यू, तो जी ए, ए से आएगा कॉम्प्रिहेंसिव अप्रेजल, ए से अप्रेजल, पहले तो जनरल रिव्यू था, फिर एक कॉम्प्रिहेंसिव चीजें भी इधर डालनी है। पहले जनरल रिव्यू डाला रिपोर्ट में, फिर कॉम्प्रिहेंसिव अप्रेजल डाला। पहले क्या करा, जनरल रिव्यू, फिर उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव अप्रेजल डाला सेलेक्टेड अंडरटेकिंग का, फिर उसके बाद resume of company auditors report, company audit भी हुई थी उसकी, तो कंपनी ऑडिटर्स का रिज्यूम एक तरह से कि कंपनी ऑडिट में क्या रिपोर्ट इशू हुई उसका रिज्यूम एक तरीके से सीवी, रिज्यूम मतलब उसका ब्रीफ, कंपनी ऑडिट भी हुई थी तो कंपनी ऑडिट के अंदर उसका क्या ब्रीफ हुआ है उस ऑडिट का, उसके बारे में क्या कंक्लूजन थे, क्या ऑब्जर्वेशंस थी, वो सारे का ब्रीफ। उसके बाद रिजल्ट ऑफ ऑडिट, वो उन रिजल्ट ऑफ ऑडिट, वो अंडरटेकिंग का रिजल्ट जो ऑडिट बोर्ड ने अप्रेजल के लिए नहीं लिया था, result of audit not taken for appraisal by the board, ठीक है। तो गार से क्या हो गया, सबसे पहले जनरल रिव्यू, ए से अप्रेजल कॉम्प्रिहेंसिव अप्रेजल, फिर ए से कंपनी ऑडिटर ऑडिटर, फिर आर से result of audit not taken for by the appraisal for the appraisal by audit report, ठीक है। अब ये हो गया तुम्हारा चैप्टर खत्म, PSU audit चैप्टर खत्म हो गया इंक्लूडिंग Rattafication। रिमेनिंग वाले तुमको मिल जाएंगे, नीचे लिंक देख लो प्लेलिस्ट, उसके अंदर सारे तुमको चैप्टर मिल जाएंगे ऐसे ही फास्ट ट्रैक वाले। फर्दर बहुत से नोट्स फ्री में मिल जाएंगे, मेरे Telegram Channel नीचे दे रखे हैं मैंने। बाकी आपको बुक परचेस करनी है तो बुक परचेस का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ओके चलो टाटा बाय बाय, बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ।